तो दोस्तों क्वेश्चन है, खराश को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? Option A greater, option B sifter, option C whisk या फिर ऑप्शन डी सोर थ्रोट। तो इसका आंसर गेस करने के लिए आपको दिया जाता है पाँच सेकंड का समय। तो इसका आंसर होगा option number D sore throat. Kharash को अंग्रेजी में सोर थ्रोट कहा जाता है। तो इससे पहले आपको इसका मीनिंग पता था, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और मेरे प्यारे साथियों, आज के लिए आपके पास क्वेश्चन फर्स्ट है, हलवा को english में क्या कहा जाता है? और वहीं क्वेश्चन सेकंड है, जलेबी को english में क्या कहा जाता है? इन दोनों क्वेश्चन का मीनिंग कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। तो दोस्तों अगर आप इनका मीनिंग नहीं जानते हैं और आप जानना चाहते हो कि इनका मीनिंग क्या होता है, तो हम पूरी playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर आई बटन में डाल रहे हैं, उस playlist को जरूर चेक कर ले, क्योंकि उस playlist में ऐसे कई सारे वर्ड है जो हमारी डेली लाइफ में यूज होते हैं, लेकिन हमें उनके मीनिंग english में पता ही नहीं होते। तो उस playlist को जरूर चेक कर ले और लगे हाथ चैनल को Subscribe भी कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। हमारी मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Help hai beta देखते रहिए और सीखते रहिए। धन्यवाद।